मोवी की सुरुवात में हम डॉक्टर स्ट्रेंज को एक खतरनाक क्रियेचर से लड़ते हुए देखते हैं उसके साथ एक लड़की भी होती है और उसी को वो उस मॉंस्टर से बचाने की कोसिस कर रहा होता है पर उस मॉंस्टर के आगे स्ट्रेंज की पावर कमजूर पढ़ र के लिए उसकी कुर्बानी देनी होगी पर तभी वो मॉंस्टर स्ट्रेंज को पकड़ कर उपर उठा देता है और उसे मार कर वही नीचे पटक देता है उसके बाद वो मॉंस्टर उस लड़की को पकड़ कर उसके पावर को छीनने लगता है पर उस लड़की की पावर के व वहाँ वो क्रिष्टीन से कहता है कि वो सौरी फील कर रहा है क्योंकि उसने उसकी केयर नहीं की पर वो इस बात से खुस है कि उसे वो मिल गया जिसके साथ वो खुसी से रह सकती है। तबी बार सेहर में किसी का हमला होता है और अस्ट्रेंज सेहर को बचाने के लिए जाता है वहाँ एक बड़ा सा ऑक्टोपस एक बस को उठाय हुए था जिसमें एक लड़की थी अस्ट्रेंज उस लड़की को उस बस से बाहर निकालता है और उस ऑक्टोपस से लड़ने लग अस्ट्रेंज उस लड़की को देखकर कहता है कि सायद वो उससे पहले भी मिल चुका है ये वही लड़की थी जिसे उसने कल सपने में देखा था तब ही वो ऑक्टोपस अस्ट्रेंज को पकड़ कर पास के बिल्लिंग में फेक देता है जहां वो बेहोस हो जाता है वो फिर से इस बार उससे बचा लेता है और तब तक श्रेंज भी वापस आजाता है और वोंग को उससे चुडाता है वो दोनों मिलकर अब उसका मुकाबला करने लगते हैं पर वो दोनों उसके आगे कमजोर पढ़ रहे थे इस बार उसने श्रेंज को अपने टैंटिकल्स में अउक्टोपश की आँख को ढहता है तब ये स्ट्रेंज्च का कोट उर्था हूँ आता है और अक्टोपस की आँख को डख लेता है, अश्ट्रेंज्च तुरंथ वहां एक पोल की मदद से उस उसक आँख बाहर निकाल देता है जिसकी वजह से वो वही मारा जाता है उसके बाद अस ट्रेंज उस लड़की से पूछता है कि वो कौन है और उसने उसे अपने सपने में कैसे देखा वो लड़की उसे बताती है कि वो उसका सपना नहीं बल्कि कि एक दूसरा यून्यवर्स था जिसमें उसका ही एक अलग वर्जन उसके साथ एक मॉंस्टर से उसे बचा रहा था वो उसे बताती है कि वो आक्टोपस उसे किडनैप करना चाह रहा था क्योंकि कुछ डेमन्स हैं जो उसके पावर्स को छीनना चाते हैं वो बताती है कि उसके पास किसी भी universe में travel करने की power है पर वो उस power को control नहीं कर सकती है जब भी उसे कभी डर लगता है तब वो power अपने आप activate होने लगती है और multiverse के portal खुलने लगते हैं अस्ट्रेंज उससे पूछता है कि कोई तो रास्ता होगा उन demons को हराने का वो कहती है कि एक बुक है, जिसकी मदद से वो डेमन्स को हरा सकते हैं, वोंग कहता है उस बुक तक पहुंचना लगबग नामूमकिन है, पर वो लड़की कहती है कि वो अस्ट्रेंज के साथ उस बुक तक लगबग पहुंच चुकी थी, पर डेमन्स ने आके उन्हें रोक दिया, और वो य यहां इस यूनिवर्श में आ गई, अस्ट्रेंज कहता है कि यह रियल नहीं हो सकता, क्योंकि यह सिर्फ उसका एक सपना था, वो लड़की उसे पुरूफ के तोर पे दूसरे यूनिवर्श के अस्ट्रेंज की लास को दिखाती है, जो उसके साथ यहां आ गई थी, यह दे क्योंकि वहां वो सेफ रहेगी, वो अस्ट्रेंज की लास को वहीं दफना देते हैं, आगे हम वांडा को देखते हैं, जो अपने दोनों बच्चों के साथ घर पे इंज्वाई कर रही होती है, पर यह सब उसका सिर्फ एक सपना था, जिसे वो वास्तविकता में बदलना च आते हैं, वो लोग उसे कमरताज लेके आये हैं, ताकि वो फिलाल सेफ रह सके, अस्ट्रेंज वांडा से कमरताज आकर एक बार उस लड़की से मिल लेने को कहता है, वांडा उससे कहती है कि तुम अमेरिका को यहां उसके पास क्यों लेकर नहीं आ जाते, वो उसके साथ में पढ़ जाता है, क्योंकि अभी तक उसने वांडा को उस लड़की का नाम नहीं बताया था, पर उसे पहले से उसका नाम पता था, पर तब वांडा उसके सामने से सारा इल्यूजन हटा देती है, वांडा अब असकालेट विच बन चुकी थी, अश्ट्रेंज देखता है उसने डार्क होल्ड बुक को खोल लिया था, जिसकी वज़ा से उसकी सक्तियां उसी पहावी हो गई थी, वांडा उससे कहती है, कि इस बुक की मदद से उसके पास वो सब वापास आ सकती है, जो कभी उसका हुआ करता था, वो कहती है कि वो इस यूनिवर्स को छोड़ तो वो जिन्दा नहीं रह पाएगी, वांडा उससे कहती है कि तुम्हें नहीं लगता, तुम्हारे मुंसे ये नीचर के लाओ के उलंगन वाली बात सही नहीं लगती, क्योंकि उसने भी तो वही किया था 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 एन उसको टाइम स्टोन देकर, तुम नियम को तोड़कर ही पूरे मल्टिवर्स को गुलाम बना देगी, वांग अपने सारे आदमियों को उसे रोकने के लिए तयार होने को कहता है, सारे लोग कमर ताज की फाज़त के लिए अपने अपनी पोजीसन ले लेते हैं, और तभी कुछ दिरबात पूरे कमर ताज के आसपास काला धुआ उ हट जाने को कहती है, क्योंकि वो अपने बच्चों के पास जाने के लिए वो किसी भी हद तक जा सकती है, वो स्टेंच पे हमला करती है, पर उसके आगे कमर ताज के लोगों ने एक मजबूत सिल्ड बना दिया था, जिस पे वांड़ा का कोई पावर काम नहीं करता है, वो क बात वांड़ा वहां पे हमला करती है, कुछ देर तक वो सब वांड़ा के वार को जहिलते हैं, पर बहुत जल्द वो सब उसके आगे हार जाते हैं, वो वहां सब कुछ तबाह कर देती है, पर तब तक अस्ट्रेंज उस लड़की को बचाने के लिए उसे वहां से कहीं और चुपा देता है, और खुद जाकर वांड़ा के सामने खड़ा हो जाता है, वो वांड़ा को मिरर इल्यूजन में फसा देता है, जहां उसके पावर्स भी काम नहीं कर रहे थे, पर वो अपने रिफलेक्शन के थुरू उन तक पहुँचने की कोसिस करने लगती है, अस्ट् के साथ रे रही है, अस्ट्रेंज कहता है कि जिस यूनिवर्स में तुम जाओगे वांड़ा का क्या होगा, क्या वो उसे उसके बच्चों के साथ रहने देगी, और अस्ट्रेंज वांड़ा पे हमला कर देता है, पर उसके पावर वांड़ा के सामने कुछ भी नहीं थे, व जूंक को भी वो मारकर वहीं बेहोस कर देती है और चैविस को पकड़ कर उसकी पावर को उससे निकानने लगती है। वो सायद उसकी मदद कर सके पर चैविस कहते है कि यहां उसका कोई दूसरा वर्जन नहीं है क्योंकि वो खुद उसी यूनिवर्स की है वो कहते है कि वो अस्ट्रेंज के दूसरे वर्जन को ढूंड कर Book of Vicenti का पता लगा सकते हैं और सायद उसकी मदद से वो वंड़ा को रोक पाए, वो दोनों अस्ट्रेंज के दूसरे वर्जन को ढूनने निकल जाते हैं, वहाँ रास्ते में उन्हें एक मसीन दिखाई देती है, जो लोगों की पुरानी यादों को वापस दिखाती थी, अस्ट्रेंज उसमें देखता है जब वो क्रिष्टिन के साथ डेट पे गया था, उस दिन क्रिष्टिन ने उसे एक घड़ी गिफ्ट किया था, ये देखकर वो थोड़ा इमोशनल हो जाता है, चैविस भी अपने यादों को देखती है, जिसमें उसके साथ उसकी दोनों मॉम्स होती है, पर उसकी डर की इस पे लिखा होता है कि वो थैनोस से लड़ते हुए मारा गया, तभी वहाँ उन्हें कालमोडो दिखाई देता है, जिसने अस्ट्रेंज को पहली बार कमरताज पहुँचाय था, वो अस्ट्रेंज को अपने शाथ अंदर लेकर जाता है, अस्ट्रेंज उसे चैविस और अ और उसकी बॉड़ी को पोजेस करके अपनी तरीके से इस्तिमाल कर सकता है, यह पोसेशन पर्मानेट नहीं होता है, पर इससे वो उस रियालेटी में काफी डैमेज कर सकते हैं, और अभी तक जो भी क्रियेचर चैविस का पीछा कर रहा था, वो हो सकता है कोई और नहीं बल पोजेक्ट करने की कोसिस कर रही थी, जहां चैविस और डॉक्टर अस्टेंज थे, उसने वांग को अपने पास बांध करके रखा हुआ था, तभी वांग के पास उसका एक आदमी आता है, और अपने चाको से डार्क होल्ड की बुक को लेकर दिश्ट्रॉय कर देता है, ज आज के लोगों को माने की धमकी देकर उससे वो अस्पेल पूछती है, वह उससे बता देता है कि डार्क होल्ड सिर्फ एक कॉपी थी, जिसमें वो अस्पेल लिखे हुए थे, पर उसका असली पावर वैंडा कॉर में है, पर वहां तक आज तक कोई पहुँच नहीं पाया ह पर वांडा उससे कहती है कि ऐसा करने वाले वो लोग पहले होंगे, इधर अस्ट्रेंज की जब आख खुलती है तो वो अपने आपको एक ग्लास सेल में पाता है, चैविस भी उसके बगल वाली सेल में थी, वो देखता है कि वहां क्रिश्टीन है, वो उसे बताती है कि वो लोग उसके लैब में रिसर्च परपस के लिए लाए गये हैं, क्योंकि वो किसी और उनिवर्स से आये हैं, इसलिए वो लोग उसकी पूरी जांच करना चाते हैं, तब ही वहां काल मोडो आता है, और उससे कहता है कि वो लोग उसे इल्यूमिनार्टी के सामने पेस करने के लिए ले जा रहे हैं, अस्ट्रेंज को समझ नहीं आता है कि इल्यूमिनार्टी क्या है, वांडा वांग को लेकर वैंडा कोर पहुँच चुकी थी, वहां वो एक तूटे हुए खंडर में पहुँचते हैं, वांग बताता है कि यहीं सबसे पहले एक डेमन ने उस पावर क हासिल किया था, और फिर बाद में उसे डार्क होल्ड बुक में लिखा गया, वांडा वां लाइट जलाने लगती है, तब ही चार बड़े मॉंस्टर उनकी तरफ बढ़ते हैं, पर वो सब वांडा के आगे अपने आपको सरेंडर कर देते हैं, ऐसा लगता है वो लोग उसक पेस किया जाता है, वां हम कैप्टन कार्टर को दीखते हैं, कुछ और भी सूपर हीरोज वां थे, जैसे कि ब्लैक बोल्ट, मिस मार्बल और फैंटास्टिक फोर के रिड रिचर्ड, रिचर्ड अस्टेंज से कहता है कि उसका उनके उन्यूवर्स में आना किसी खत्रे से कम नहीं है, क्योंकि उसके पीछे कई मुसिबते भी साथ आ सकती है, और उसने नेचर के लॉग को भी तोड़ा है, उन लोगों ने इलुमिनार्टी को बनाया, ताकि डिफिकल्ड डिसीजन ले सके, इसलिए आज वो डिसाइड करेंगे, कि उसके साथ उन्हें क्या करना चाहि अस्ट्रेंज उन्हें बताता है कि उनके उपर बहुत बड़ी प्रोब्लम आने वाली है, असकारलेट विच के रूप में, रिचर्ड उसे बताता है कि ड्रीम वाकिंग को लेकर असकारलेट विच से उनके लिए ज्यादा खत्रा उसके युनिवर्श का डॉक्टर अस्ट् आर खोल की पावर ली और ड्रीम वाकिंग करना सुरू कर दिया, पर एक दिन उसने उन सब को बुलाया और कनफेस किया कि वो ड्रीम वाकिंग कर रहा है, और ऐसा करते हुए एक बार उससे गड़बड हो गई, और उसकी वज़ह से एक युनिवर्श के सारे लोग मारे गए और उसे डर है कि उसकी वज़ह से वो दुबारा ऐसी गलती कर सकता है, उन सब ने बुक ओफ वेसांटी की मदद से थैनों उसको मारा, पर उनके सामने अभी भी दूसरा खत्रा मौजूद था, डॉक्टर स्ट्रेंज के रूप में, इसलिए उन सब ने ब्लैक बॉड की मद इल्यूमिनाटी के लोग अपने बिल्लिंग में किसी के हमले की आवाज सुनते हैं, वो कैमरे में देखते हैं, वांडा ने उन पर हमला किया था, वो सब उसे रोकने के लिए चले जाते हैं, चाल सा स्ट्रेंज से कहता है, कि अगर वो इस सेल से बाहर आ पाता है, तो वो ब रिचर्ट वांडा को रुख जाने को कहता है, वो कहता है कि बलेक बोड उसे सिर्फ अपनी आवाज से खत्म कर सकता है, पर बलेक बोड का पूरा मुही सील हो चुका था, और वो अंदर ही अंदर अपनी आवाज से ही फट कर मर जाता है, वो रिचर्ट को भी एक जटके में ही मार डालती है, कैप्टन कार्टर और मिस मार्बल उस पे हमला करती है, वो दोनों एक साथ उस पे हमला करके उसे रोकने की पूरी कोसिस कर रहे थे, कैप्टन अपनी सिल्ड से उस पे हमला करती है, पर वो उसकी सिल्ड को पकल कर जोर से उसी की तरफ फेकती है, और उसकी बढ़ासा एस्टैचू गिरा कर उसे भी मार देती है अस्टैछ अपने आपको Zone से बहार निकालने के लिए मोडोगो को उखसाता है और वह जैसे माने सेल के अंदर आता अस्ट्रेंज उसे हरा कर वहां से बहार आ जाता है इधर क्रिष्टीन चैवी को सेल से बहार निकानने की कोसिस कर रही थी क्योंकि वो सेल जाम हो चुगा था वो उस गलास को तोड़ने की भी कोसिस कर रही थी तभी एक पंच से चैविस उस गलास को तोड़ देती है पर तब तक Wanda वहाँ आ चुकी थी तभी उसे रोकने वहाँ चाल साता है और उसके दिमाग से असकालेट विच को निकानने की कोसिस करने लगता है पर असकालेट विच उस पे भी हावी हो जाती है और उसकी गर्दन मरोड कर उसे भी मार देती है तब तक अमेरिका और क्रिस्टीन वहाँ से भाग जाते है भागते वो उन दोनों को अस्ट्रेंज मिलता है क्रिस्टीन उन्हें लेकर बुक अफ वेसांटी के पास ले जाने लगती है वो लोग एक टरनल के थुरू जा रहे होते हैं और उनके पीछे वांडा आ रही होती है अस्ट्रेंज किसी तरह से वांडा को वही टरनल में दबा कर फसा देता है और वो लोग एक गेट के पास पहुँचते हैं जिसे सिर्फ डॉक्टर अस्ट्रेंज ही खोल सकता था वो उसे खोलने की कोसिस करता है पर उससे वो खुलती नहीं है क्रिश्टिन उसे अस्ट्रेंज के घड़ी देती है जिसकी मदद से वो उस गेट को खोल लेता है वो जगा स्पेस और यूनिवर्स के बीच के गैप का जंगसन था वहाँ बुक अफ वेसांटी रखी हुई थी अस्ट्रेंज जाकर उस बुक को अपने हाथ में ले लेता है तबी चैविस को वांड़ अपनी तरफ खीचती है और वो अपने पावर से बुक अफ वेसांटी को भी डिश्ट्रॉय कर देती है वो चैविस को पकड़ कर उसकी पावर को निकानने लगती है और फिर से चैविस की डर की वज़े से वहाँ मल्टी वर्सेस पोर्टल खुल जाते है जिसमें वो अस्ट्रेंज और क्रिश्ट्रीन को फेक देती है और उसके बाद वो एक पोर्टल खुल कर चैविस को असकालेट विज के पास भेज देती है और इसके बाद असकालेट विज वॉंड़ से अपना पॉजेसन हटा लेती है Wanda को जैसे ही अपना ध्यान आता है वो अपने बच्चों के पास भागती है और इदर स्कालिट विच्चाव इसको उठा कर बीच में रख देती है Kristen और Strange एक ऐसी यूनिवर्स में पहुंच जाते हैं जहां कई सारी यूनिवर्स आपस में कॉलाइड कर रहे थे वो दोनों उस यूनिवर्स के डॉक्टर एस्टेंज से मिलने जाते है Kristen को एस्टेंज बाहरी छोड़कर अकेले ही उससे मिलने उसके घर जाता है वो उससे मिलकर अपने बारे में सब कुछ बताता है और अपने यूनिवर्स जाने में उसकी मदद मांगता है वो देखता है कि उसके पास डार्क होल्ड की बुक है वो अस्ट्रेंज वहाँ से नीचे क्रिस्टीन को दिखता है और उससे पूछता है कि क्या तुम क्रिस्टीन के बिना खुस हो क्योंकि वो तो नहीं है और तब ही उसकी तीसरी आप खुलती है वो कहता है कि वो उसे डार्क होल्ड बुक यूज़ करने देगा पर उसके बदले में उसे क्रिष्टीन उसे देना होगा अस्ट्रेंज उस पे हामला काने लगता है और वो दोनों वहाँ एक दूसरे से लड़ने लगते हैं और डॉक्टर अस्ट्रेंज के एक वार से वहाँ का अस्ट्रेंज खिलकी को तोड़ता हुआ नीचे जाकर रॉड पे गिर जाता है और वहीं मारा जाता है डार्क होल्ड की बुक अस्ट्रेंज को मिल चुकी थी इधर पहाड से गिर कर वॉंग भी मरा नहीं था वो एक पत्थर पे अटका हुआ था वो उटकर वापस उपर चड़ने की कोसिस करता है जहां वांडा चाविज की पावर्स को निकालने की कोसिस कर रही थी अस्ट्रेंज डार्क होल्ड की मदद से देखता है कि वांडा अपने मकसद के काफी करीब है और तब अस्ट्रेंज ड्रीम वाकिंग करने का सोचता है वो क्रिस्टिन से कहता है कि वो उसकी बॉड़ी की हिफाज़त करे जब डेमन सोल उस पे हमला करेंगे अस्ट्रेंज अपने यूनिवर्स के मरे हुए डॉक्टर अस्ट्रेंज पर अपनी पोजेशन करता है जिसे उसने गार दिया था वो मरा हुए अस्ट्रेंज फिर से बहार निकल कर खड़ा होने लगता है और उसे वो वेंडर कोर तक पहुँचा दीता है पर तभी बहुत साइ डेमन सोल उस पर हमला करने लगते हैं वो डेमन्स कह रहे थे कि डेड बोडी को पोजेस करना माफी के काबिल नहीं है और बहुत सारे डेमन्स उस पर हमला करने लगते हैं क्रिष्टिन उसकी बॉड़ी को डेमन्स से बचाने की कोसिस कर रही होती है वो वहाँ की सारे डेमन्स को फायर फ्लेम से खत्म कर देती है और अस्ट्रेंज को जा कर समालती है और कहती है कि वो उन डेमन इस्पिरिट को अपने फायदे के लिए इस्तमाल करे अस्ट्रेंज उ वांग उसे किसी तरह कंट्रोल कर लेता है वांग उससे कहता है कि वो ज़्यादा देर तक उसे समान नहीं पाएगा उसे चाविस की पावर को निकाल कर यूज करना होगा उनके पास और कोई रास्ता नहीं है अश्ट्रेंज चाविस की तरह बढ़ता है चैविस उसे कहती है कि वो अब समझ चुकी है कि उन्हें उसकी पावर क्यों चाहिए और वो अपने अंदर से उसे पावर निकाल लेने को कहती है पर अस्टेंज उसे कहता है कि वो उसका पावर लेने नहीं आया है बलकि उसे बताने आया है कि वो अपने आप पे भरोसा करे फिर वो अपने पावर को खुद कंट्रूल करने लगेगी और वो मिलकर असकालेट विच को हरा पाएंगे अमेरिका अपने पावर को कंट्रूल करने की कोसिस करती है तब तक Wanda भी छूट जाती है और वो अश्ट्रेंज पे हामला करके उसे मानने लगती है तब ही 24 आकर उसे एक पंच देती है अब वो अपनी पावर को फील कर सकती थी वो लगतार Wanda को मानने लगती है और एक पोर्टल खोल कर उसे खौलते हुए लावे में गिराने वाली होती है पर वो रुख जाती है और कहती है कि वो उसके जैसा नहीं बन सकती और उसके सामने उसके दूसरे वरजन वाला पोर्टल खोल देती है जहां उसके दोनों बच्चे उसे देखकर डरने लगते हैं वहां उनकी मॉम वांडा आती है जिसे वो वहां से दूर फिक देती है और कहती है कि वो उनकी मॉम है वो दोनों बच्चे असकालेड वीच पर चीजे फिक कर मानने लगते हैं और वो उससे डर कर छोपने लगते हैं, वो उनके पास पहुंचकर कहती है कि वो उने हर्ट नहीं करना चाती, वो किसी को भी हर्ट नहीं कर सकती, क्यूंकि वो एक मॉंस्टर नहीं है, और वो वहीं बैटकर रोने लगती है, उसकी दूसरी वर्जन वॉंडा उसके पास आती ह और प्यार से उसके चेहरे पे हाथ फेरती है और तब 24 उस पोर्टल को बंद कर देती है वांडा को अब अपनी गलती का एसास हो चुका था वांडा और 24 वहां से पोर्टल खोल कर अस्ट्रेंज को लाने चले जाते हैं वांडा वहां के सब कुछ को तोड़ कर बरबाद कर देती है ताकि दोबारा कोई डार्क होल्ड को यूज ना कर पाए अस्ट्रेंज देखता है कि उसके पास की भी डार्क होल्ड की बुक डिश्ट्रॉय हो गई है Wanda ने हर युनिवर्स के डार्क होल्ड को खत्म कर दिया था Wong और Chavis अस्टेंज को लेने के लिए वहां आ जाते हैं आगे हम देखते हैं कि America Chavis भी कमर ताज में सीखने की कोसिस कर रही है और इसी के साथ ये मूवी यहीं खत्म हो जाती है तो वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज दू लाकेंड शेर देवीडियो और प्लीज सब्सक्राब तो मैं चैनल और प्रेस देट बिल आकन